Hi guys, welcome to PLC. Last video में हम लोगों ने क्या किया था, इसी प्रोग्राम को डिस्कस किया था। इस प्रोग्राम में क्या हो रहा था, कुछ वैल्यू को हम लोग इनपुट कर रहे थे और जस्ट उसका आउटपुट देख ले रहे थे, ठीक है। तो पिछले वाले प्रोग्राम में मैं आपको एक ही चीज़ सिखाया था कि यूज़र से अगर इनपुट लेना हो तो आपको कैसे लेना है। अब आप यूज़र से इनपुट लेना सीख चुके हैं, जो कि Scanner Class के थ्रू हम लोग इनपुट ले रहे हैं। अब आप बहुत सारे प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, बहुत सारे छोटे बड़े प्रोग्राम बना सकते हैं, जैसे कि मार्क्स का परसेंटेज कैलकुलेट करना, डिस्काउंट कैलकुलेट करना, यूनिट कन्वर्टर बनाना। यूनिट कन्वर्टर जैसे कि किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना, केजी को पाउंड में कन्वर्ट करना, मीटर को फीट में कन्वर्ट करना, फ़ारेनहाइट को सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करना, इस तरह का प्रोग्रामिंग आप कर सकते हैं। तो चलिए कुछ प्रोग्राम मैं करके आपको बता देता हूँ और उसी के आधार पे आपको क्या करना है, कुछ होमवर्क करना है, कुछ प्रैक्टिस आपको खुद से करना होगा। जब तक आप खुद से प्रैक्टिस नहीं कीजिएगा ना, तब तक वो प्रोग्रामिंग स्किल डेवलप नहीं होगा। मैं कुछ एक दो प्रोग्राम बना देता हूँ, उसको आधार बना के आप कोशिश कीजिएगा कि एक दो खुद से बनाने के लिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं। ये जो भी कोड दिख रहा है ना, हम इसी को क्या कर देंगे, जस्ट एडिट करके कुछ कुछ प्रोग्राम बना देंगे और रन करके उसका आउटपुट दिखा देंगे, ठीक है। तो पहला प्रोग्राम जो हम बनाएंगे उसमें करना क्या है कि यूज़र से क्या करना है, मार्क्स एंटर करवाना है और उसका परसेंटेज बता देना है। जैसे कि आप लोग को पता होगा कि कुछ बोर्ड्स का एग्ज़ाम अब हुआ था जिसका रिजल्ट अभी आया, जैसे कि बिहार बोर्ड का रिजल्ट अभी आया है ट्वेल्थ का, तो वो लोग अपना मार्क्स का परसेंटेज जानना चाह रहे होंगे, तो वो थोड़ा कैलकुलेशन करते हैं, फिर वो परसेंटेज निकालते हैं। तो आप एक छोटा सा प्रोग्राम बना सकते हैं जिसमें स्टूडेंट अपना मार्क्स डालेगा और तुरंत वो परसेंटेज उसकी स्क्रीन पर फ्लैश हो जाएगा। तो इस प्रकार का प्रोग्रामिंग करने के लिए हमें क्या करना होगा, एक दो वेरिएबल बनाना होगा, फिर बाकी मेरा काम हो जाएगा और एक छोटा सा कैलकुलेशन करना होगा। जो परसेंटेज आप जैसे कि अपने कॉपी पेन पे निकालते हैं उसी तरीके से आप यहाँ पे भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से कुछ कोड को हम काट देते हैं और कुछ कोड को बचा लेंगे, जैसे कि एक system dot out dot Println को हम बचा ले रहे हैं क्योंकि इसका ज़रूरी पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब इसी को हम एडिट कर दे रहे हैं। स्ट्रिंग वेरिएबल की कोई ज़रूरत नहीं है हमें, तो स्ट्रिंग को हम क्या कर दे रहे हैं, यहाँ से काट दे रहे हैं। आप लोग भी इस तरह से करके थोड़ा सा फ़ायदा उठा सकते हैं अपने पुराने कोड का। तो एक मेरे पास वेरिएबल होगा जिसका नाम होगा मार्क्स, तो वो भी परसेंट, वो भी जो भी होगा वो इंटीजर टाइप भी रख सकते हैं और फ्लोट टाइप भी रख सकते हैं। तो कोशिश कीजिए कि फ्लोट टाइप ही रखने के लिए। हालांकि मार्क्स को हम इंटीजर टाइप करते हैं क्योंकि मार्क्स तो पॉइंट में तो आता नहीं है, ठीक है, लेकिन परसेंटेज पॉइंट में आ जाता है। तो यहाँ पे हम मार्क्स को इंटीजर टाइप करते हैं।
वेरिएबल का नाम कुछ भी हो सकता है, वेरिएबल का नाम ए भी रखते तो भी चल जाता, लेकिन थोड़ा सा देखने में अच्छा लगेगा तो इसको हमने क्या कर दिया, मार्क्स कर दिया। और पी ई आर छोटा छोटा नाम रखते हैं, ठीक है। इसमें हम क्या करेंगे, परसेंटेज स्टोर करेंगे। अब क्या करना है, स्कैन, Scanner Class तो हमको चाहिए, तो इसको हम इरेज नहीं करेंगे, इसे बचा के रखते हैं। और यूजर को एक मैसेज देना है तो इसको हम यूज कर जाते हैं, enter your marks, enter your total marks. यहाँ पे हम क्या करते हैं, इंटर योर ऑब्टेंड मार्क्स करते हैं, ऑब्टेंड उसने कितना पाया, ठीक है, ऑब्टेंड मार्क्स। अब वो जो भी मार्क्स देगा उसको हम क्या करेंगे, किस वेरिएबल में रखेंगे, मार्क्स नाम के वेरिएबल में। तो यहाँ पे हमको लिखना होगा मार्क्स। देखिए कैसे कैसे हमने क्या किया, इसी कोड को यूज किया, ठीक है। तो जो भी यूज़र देगा, जो भी यूज़र वैल्यू इनपुट करेगा वो इंटीजर टाइप ही इनपुट आएगा। इसी के लिए ये फंक्शन को हमने हूबहू वैसे ही रखा है। nextInt फंक्शन का यूज करके ही हम लोग इनपुट लेते हैं। ये सारी बातें मैंने पिछले वीडियो में ऑलरेडी बता दी है। हो सकता है अगर आपने नहीं देखा हो तो पहले पिछले वाला वीडियो देखिएगा, उसमें हमने बताया है इनपुट कैसे लेना होता है। फिर आप इस वीडियो को देखिएगा तो पूरा समझ में आ जाएगा। तो चलिए, अभी तक क्या हुआ, हम लोगों के प्रोग्राम में मार्क्स लेने के लिए कोड हमने लिख दिया है। अब छोटा मोटा कैलकुलेशन भी करना होगा, तो एक छोटा सा कैलकुलेशन हमें करना होगा परसेंटेज निकालने के लिए। तो पी ई आर वेरिएबल लिखना होगा इक्वल टू परसेंटेज निकालने के लिए हमको लिखना होगा मार्क्स, क्योंकि मार्क्स जो भी वेरिएबल है इसके अंदर जो भी मार्क्स इनपुट आया है इनपुट के तौर पे उसको ले लेना है और उसमें हमें डिवाइड कर देना है। किससे, हमें यहाँ पे डिवाइड करना है फाइव से, ठीक है। मार्क्स डिवाइड बाई फाइव इतना कर देने से क्या होगा, परसेंटेज निकल जाएगा, क्योंकि फाइव टोटल फाइव हंड्रेड का ही एग्जाम होता है। तो आप फाइव से डिवाइड कर दीजिएगा, परसेंटेज आ जाएगा। अब हमें क्या करना है, इस परसेंटेज जो भी परसेंटेज हमें मिला है इसको प्रिंट कर देना है। तो एक मैसेज के साथ हम प्रिंट करेंगे, थोड़ा देखने में अच्छा लगेगा, ठीक है। ये मैसेज आएगा और प्लस ऑपरेटर डालकर हम यहाँ पे वेरिएबल लिख देते हैं पी ई आर, इसी वेरिएबल में मेरा मार्क्स है। हो गया, देख रहे हैं कितना कोई लंबा प्रोग्रामिंग थोड़ी हुआ, छोटा सा प्रोग्रामिंग है। अब आउटपुट देख लेते हैं फटाक से। चलिए आउटपुट देखने के लिए हम इसे रन कराते हैं। देखिए नीचे मांग रहा है कि अपना मार्क्स बताइए, तो हमने ऑब्टेन मार्क्स में डाल दिया वैल्यू थ्री टू फाइव, मतलब तीन सौ बीस मार्क्स हमें मिला। नीचे आपका परसेंटेज दिख गया सिक्सटी फोर। अब आप चाहते हैं कि जो भी परसेंटेज दिख रहा है वहाँ पे परसेंटेज सिंबल भी आ जाए, परसेंटेज सिंबल भी आ जाए तो आप वैसा भी कर सकते हैं। अभी परसेंटेज सिंबल आपको नहीं दिख रहा होगा, ठीक है, आउटपुट में, तो परसेंटेज सिंबल भी आ जाए तो इसके लिए क्या करना होगा, तो आइए थोड़ा सा एडिट करते हैं अपने कोड को। परसेंटेज सिंबल कैसे हम लगा सकते हैं, तो देखिए क्या करना होगा। ये जो पी ई आर वेरिएबल है इसमें तो आपका क्या है, कोई न्यूमेरिक वैल्यू है, मतलब जो भी परसेंटेज कैलकुलेट होकर आया है वो रिजल्ट इसमें है। इसके बाद ही ना आप चाहते हैं जो भी परसेंटेज सिंबल आए तो फिर एक प्लस सिंबल लगाइए, ठीक है, और मैसेज के तौर पे परसेंटेज सिंबल डाल दीजिए। मैसेज के तौर पे डबल कोट के अंदर इसको डालना होगा, ठीक है। अब आउटपुट और भी बेहतर हो जाएगा। फिर से रन कराते हैं, फिर से वही इनपुट हम देते हैं, ठीक है, थ्री टू ज़ीरो। अब देखिए परसेंटेज सिंबल के साथ आ गया, ये थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। तो ऐसा प्रोग्रामिंग आप भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये एक छोटा सा प्रोग्राम था जिसमें मार्क्स का परसेंटेज कैलकुलेट किया जा रहा था। आप एक खुद से कोशिश कीजिएगा जिसमें डिस्काउंट कैलकुलेट किया जाए। डिस्काउंट का मतलब किसी शॉप पे हम जाते हैं तो बोलता है fifty percent discount, forty percent discount, तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक छोटा सा कोड लिखना है, प्रोग्रामिंग करना है जिससे वो डिस्काउंट कैलकुलेट कर दे, ठीक है। तो ये आप खुद से कीजिएगा। और बहुत सारे प्रोग्रामिंग अब आप कर सकते हैं। यूनिट कन्वर्टर का कुछ प्रोग्राम बना सकते हैं, जैसे कि मैंने पहले वीडियो के शुरू में ही बताया था। तो किलोमीटर User Input करेगा, मीटर में उसका आउटपुट आएगा, केजी में User Input करेगा, पाउंड में उसका आउटपुट आएगा। तो ये सब भी प्रोग्राम आप बना सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वाले वीडियो में यूनिट कन्वर्टर का एक छोटा सा प्रोग्राम आपके, आपके लिए हम ला देते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।